तो ये पराठे जो है वो बहुत हेल्दी है वेट लोस के लिए बहुत हेल्दी और टेस्टी पराठा बनाना हम स्टार्ट करते हैं इसके लिए यहां पर 400 ग्राम जीती मैंने लोकी लिए तो लोकी की हमें डंठल हटा देनी है अच्छे से हमेशे वाश कर लेना है और अब हम इसकी स्कीन भी हटा लेंगे वजन कम करने के लिए लोकी बहुत फायदे मन रहते हैं और भी बहुत सारे बेनेफिट से रहते हैं लोकी को जब है लोकी खरी Turner से नाखुन प्रेसकर की लोकी को खरीदे लोकी को हर्ते लगे मैं रहेगी वलकी कर लेंगे इसकी श्यांतर है महिन कद्राइब कर सकते हैं था है तो यह पर मैं इसे मधय साइज में कद्राइब कर रही हूं अगर used तरह के बाकी के मसाले कर लेते है रहसे और मिक्राइब कर यह के यह उनला की सब्सक्राइब आप बारिक कटी हुई पालक भी एड़ कर सकते हैं स्वाद अनुसार हम इसमें नमक एड़ कर देंगे नमक पहले से एड़ करने से लोकी बहुत ही अच्छा पानी छोड़ने लगेगी तो इसी से ही हम आठा गूत लेंगे एक टेबल स्पून दन्या जीरा पावडर हम इसमें एक टेबल स्पून हल्दी पावडर एक टेबल स्पून लाल मेश पावडर एक टेबल स्पून कसूरी मेथी को इस तरह से हम हाथों से क्रश करकर एड़ कर देंगे एक टेबल स्पून भूने हुए जीरे का पावडर एड़ करेंगे इसी थोड़ा सा चटपटा बनाने के एक टीम पून चाट मसाला भी एड गड़ीच स्वां अजवाइन को इसतरा से हातों से क्रश करकर एड़ करेंगे एक टेबलस्पून पीसी हुई चीनी एड़ करेंगे और एक टेबलस्पून निम्बू का रस एड़ करेंगे अगर बहुत अट्रिक डायट फोलो कर रहे हैं स टेबल स्पून जितनी अधरक लेसुन की पेस्टेट करेंगे तीन से चार चमत सफेद तीलेट कर देंगे तो बहुत ही बेजिक मसाले से ये पराठे हम बनाएंगे सभी को में अच्छे से मिक्स कर लेना है लोकी भी अच्छा खासा पानी छोड़ चुकी है लेकिन फिर भी हम से दस मिनट के लिए ढखकर रख देंगे तो दस मिनट के बाद हम आठा लगा लेंगे आठा लगाने के लिए यहां पर हम जवार के आठे का यूज करेंगे तो दो कब जितना जवार का आठा हमें दो से तीन बैचिस में एड करना है तो अभी से पानी एड नहीं करेंगे इस तरह से हम लोकी के साथ मसल मसल के आटे को मिक्स करेंगे अब पानी की जरुवत लगे तो गुनगुना पानी हम लेंगे तो इस तरह से हमें चपाटी के आठे के जैसा आठा लगा लेना है यह देखिए आठा लग चुका है एक टेबल स्पून गी लेंगे इसकी जगा आप तेल भी ले सकते हैं और अच्छे से हमें इसके साथ मिक्स कर लेना है गी के साथ हम इसे थोड़ा सा मसल लेंगे और हमारा यह जो आठा है पराठे के लिए वो रेडी हो चुका है चलि अब हम पराठा बनाना स्टाट करते हैं इस तरह का बटर पेपर लेना है बटर पेपर अविलेबल नहीं है तो और भी कोई प्लास्टिक सीट अगर आपके पास अविलेबल है तो उससे भी आप इसे बना सकते ह आठे के गोले को जवार के सुखे आठे में डिप करके हम रोल करेंगे गेहूं का आठा चाहे तो गेहूं का आठा भी अपले सकते हैं इस तरह से हमें हलके हाथों से रोल करना है ज्यादा पतला नहीं बेलना है पराठे जैसा हम बेलेंगी बहुत मोटा भी नहीं बेलना है सिखने में बहुत टाइम लगेगा तो यह देखिए अभी इसे हम थोड़ा सा और रोल करेंगे हलकी हाथों से हमें इसे रोल करना है तो हमारा यह जो पराठा है वो बेल करके रेडी हो चुका है बहुत ही फटा-फट से रोल हो जाते हैं ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी बट अच्छे लगेंगे अगर आप चाहें तो इसकी ऊपर थोड़े से सफ़ेद तील भी स्प्रिंकल कर सकते हैं तो पराठे को नहीं उठाना बटर पेपर को इस तरह से हटाना है पराठा डायरेक्ली उठाएंगे तो टूट सकता है तो यह पराठा सीखने के लिए रेडी है घरम तवे पर हमें इसे ट्वांसपर कर लेना है लोकी को हमने कदुकस करके लिया है इसलिए इस तरह से स्पेचुला की मदद से हम इसकी साइट थोड़ी मेंटेन कर लेंगे तो बहुत तेज आज पर हमें इसे नहीं सीखना है मजयम गेस के आज पर हम इसे सीखेंगे अग तो इसे दहीं के साथ अचार के साथ सव करें अगर बच्चों को खिलाना चाहते हैं तो इसके उपर थोड़ा सा जैम अपलाई कर देंगे उनकी पसंद का तो बच्चे भी इसे बहुत सौक से खाएंगे तो वीडियो को लाइक जरूर से करें अभी तक चैनल को करना बिल्कुल ना भूले तो जल्द ही मिलेंगे फिरेक ने रेसिपी के साथ तब तक लिए बाबाई